जिले में सोलह अगस्त को सूबे के मुख्यमंत्री dr mohan yadav का दौरा कार्यक्रम था, जिसमें उन्होंने विभिन्न कार्यक्रमों में शिरकत की। साथ में जिले के प्रभारी मंत्री प्रतिमा बागरी, सांसद फग्गन सिंह कुलस्ते, शहपुरा विधायक ओम प्रकाश धुर्वे सहित पार्टी के वरिष्ठ पदाधिकारियों के साथ जिले की जनता भी अपने मुख्यमंत्री को देखने सुनने बड़ी संख्या में जिला मुख्यालय पहुंचे थे। दरअसल अवसर था रक्षाबंधन और श्रावण उत्सव कार्यक्रम का, जो मुख्यमंत्री dr mohan yadav के मुख्य आतिथ्य में लाडली बहनों के लिए आयोजित था। इस पर जिले के अनेकों स्कूलों में ताला लटके रहने की तस्वीरें सामने आई हैं। सूत्रों के हवाले से मिली जानकारी अनुसार डिंडोरी में लाडली बहनों के लिए आयोजित रक्षाबंधन और श्रावण उत्सव कार्यक्रम में जिले के स्कूलों में पदस्थ शिक्षक और शिक्षिकाओं को मुख्यमंत्री के कार्यक्रम में उपस्थित होने आदेशित किया गया था। आदेश के परिपालन में महिला शिक्षकों को कार्यक्रम में उपस्थित होना पड़ा। इसके चलते दर्जनों स्कूलों में ताला लटका रहा। स्कूल के तय समय पर स्कूल आए नौनिहाल स्कूल में ताला लटकते देख अपने अपने घरों को वापस चले गए। कमोबेश यह नजारा जिले के अनेकों स्कूलों में देखने को मिला। स्कूलों में ताला लटके रहने के संबंध में जब विभाग के जिम्मेदार नुमाइंदों से जानकारी लेने का प्रयास किया तो वे भी दबी जुबान में विभाग के उच्च अधिकारियों के खौफ से कुछ भी कहने से बचते रहे। यह अहम सवाल है कि सी एम के कार्यक्रम में स्कूलों में ताला लगाकर आखिर किस आदेश के चलते शिक्षिकाओं को बुलाया गया था, क्योंकि उक्त कार्यक्रम को लेकर अवकाश घोषित नहीं किया गया था। बावजूद इसके सूबे के मुखिया के जिले में होने के बावजूद सरकारी स्कूलों में दिन भर ताले लटकते रहे। इसे स्कूलों में मिलने वाले दोपहर के भोजन से बच्चों को मरहूम रहना पड़ा। वहीं लाडली बहनों के लिए आयोजित रक्षाबंधन एवं श्रावण उत्सव कार्यक्रम में आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं सहायिकाओं को आमंत्रित न करना भी बड़ा सवाल है। क्या इन्हें लाडली बहना नहीं माना जाएगा? स्कूलों में जरूर ताले लटके रहे, लेकिन आंगनबाड़ी केंद्र खुले रहे। प्रशासन के इस दोहरे मापदंड को क्या संज्ञा दी जा सकती है?
बेटा
पांचवी।
कौन से स्कूल में?
प्राथमिक शाला सरनापुर में।
आज स्कूल गए थे?
नहीं,
क्यों नहीं गए?
मैडम ने फोन लगा के बताया था कि आज स्कूल नहीं लगेगा बोल रहा था।
मैडम बोल रही थी।
जी।
किस में फोन लगाई थी?
मोबाइल में।
तो क्या कह रही थी?
आज स्कूल नहीं लगेगा कह रहा था।
नाम क्या लिखते हो अपना?
दीपलाल।
कहाँ के हो?
वहाँ का।
अच्छा, कौन सी क्लास में पढ़ते हो?
पांचवी।
डिंडोरी से राजेंद्र तंतवाई की रिपोर्ट।